हलो दोस्तों वेलकम तू माई चैनल स्रिष्टी एजुकेशन हौश दोस्तों आज के इस वीडियो में बिहार SI की जो न्यू भेकेंसी इस माह में आने वाली है और अभी बरतमान समय में बिहार SI PT परिक्षा पाश करने की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए उसके बारे में बात करने वाले हैं तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में अन तक दोस्तों अभी की जो इस्थिती पैदा हो रही है उसके अनुसार हर एक स्टुडेंट के मायंड में सिर्फ और सिर्फ एक ही सवाल उठ रहा है कि आखिर विहार S.I.E. की जो वैकेंसी है वो कब तक आएगी तो दोस्तों आप लोग विहार S.I.E. की वैकेंसी कब तक आएगी उसके बारे में चिंता करना छोड़ देजिए क्योंकि इस माह के अन तक बिहार S.I.E. की पचीस सोग पलस वैकेंसी देखने को मिल सकती है हाँ दोस्तों पचीस सोग पलस वैकेंसी इस माह में बिलकूल आप लोग 100% शियो रहिए कि आही जाएगी दोस्तों अब हम लोग दूसरे जोन बिहार S.I.E.E. की तैयारी की रननीती क्या होनी चाहिए उसे देखते हैं दोस्तों अभी बरत्मान समय में आप लोगों को तीन चीजों पर ध्यान देना है आप लोग वो तीन चीज़ देख रहे होंगे पहला में है घटना चक्र का प्रैक्टिस रेट दूसरा में है लूसेंट या क्रॉन का बुक जो भी आप पहले से पढ़ रहे हैं उन दोनों में से किसी एक का चुनाव करना है और तीसरा करेंट अफेर्स के लिए S.P.D. या इडूटेरिया का बुक किसी का भी चुनाव आप लोग कर सकते हैं दोस्तों यह यह तीन चीज ही सिर्फ आप लोगों को करना है और यही तीन चीज आप लोगों को PT एक्जाम पास करा सकता है और फालतू चीज के चक्र में मत पढ़िएगा क्योंकि फालतु चीज के चक्कर में पढ़ियेगा तो आप लोगों का mind disturb होगा तो आईए मैं इन तीनों चीजों को एक अच्छे धंग से समझाता हूँ दोस्तो सबसे पहला नंबर में है घटना चकर का practice rate घटना चकर का practice rate आप लोग लगाईएगा तो आप लोगों का score पता चलेगा कि आखिर मेरा जो छमता है किश लेबल का है वो पता चलेगा और दूसरा ये चीज पता चलेगा कि आखिर बिहार SI में जो प्रस्न है वो कहां से पूछा जा रहा है जब आप लोग को प्रश्ण का लेबल ही पता नहीं चलेगा तो आप लोग कैसे तयारी कर पाईएगा तो इसलिए सबसे पहले आप लोग घटना चक्र का जो प्रैक्टिस सेट है जो प्रिभीज येर का जो प्रैक्टिस सेट है उसे बनाईए और आप लोग देखिए कि आखिर बिहार S.I.E. में कहां से प्रस्ण पुछा जा रहा है ये चीज़ देखिएगा तो अभी शुरुवात के 10 दिनों में आप लोग घटना चक्र बनाईए घटना चक्र का प्रैक्टिस्ट लगाईए अभी अगर 10 दिन इन दोनों चीज़ को इग्नोर कर सकते हैं तो कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि आप लोग के पास अभी काफी समय है और दूसरा नमबर में दोस्तों लूशेंट या क्रॉन का बुक अभी दूसरा नमबर में आप लोग कंफ्यूज मत किजिएगा कि मुझे लूशेंट पढ़ना है या क्रॉन पढ़ना है जो आप पहले से पढ़ते आ रहे हैं उसी बुक का चुनाब करना है ऐसा नहीं है कि नया बुक आप लोग क्रॉन पढ़ने लगेगा या क्रॉन पहले से पढ़ रहे हैं तो अब लूशेंट का चुनाब किजिएगा तो वो बिलकुल गलत बात है क्योंकि अगर आप लोग लूशेंट पहले से पढ़ रहे हैं तो उसमें आप लोग को काफी ज़्यादा अनुभब हो चुका है कि कौन सा चीजें कहां पे लूशेंट का बुक में है तो आप लोग अगर लूशेंट पढ़ रहे हैं तो लूशेंट का चुनाब किजिए क्रॉन पढ़ रहे हैं तो क्रॉन का चुनाब किजिए और इस एक बुक को आप लोग 5 बार, 6 बार जितना बार हो सके सात बार पढ़ने से बहतर है कि एक ही भुक को सात बार पढ़ा जाए वो ज़्यादा बेनिफिट होता है तो आप लोग हर एक बुक को नहीं पढ़िएगा, एक बुक का चुनाव कर लिजिए, उसी को एक अच्छे धंग्से दम पढ़ लिजिए, कि उससे अगर प्रस्ण पूछा जाए, तो एक भी प्रस्ण नहीं चुटना चाहिए, तो ये चीज आप लोग कर लिजिएगा, और तिसरा नंबर ये है कि करेंट अफेर्स, करेंट अफेर्स में आप लोगों को या तो अश्पीडी पढ़ना है, या एडुटेरिया, कोई भी करेंट अफेर्स का एक बुक उठा लिजिएगा, दोनों को चक्कर में मत रहिएगा, सिर्फ और शिर्फ एक बुक मैं एक बार फिर से बोल रहा हूं अगर स्पीडी पढ़ रहे हैं या इडूटेरिया पढ़ रहे हैं तो दोनों में तो कॉमन चीज ही रहता है दोनों में वही चीज आप लोगों को पढ़ने को मिलेगा तो सिर्फ और सिर्ट एक बुक का चुनाब किजिएगा और उसमें जो भी प्रस्ण बनता है वो शारा आप लोगों को पढ़ जाना है क्योंकि आज का जो कमपर्टीशन का लेबल है वो काफी हाई हो चुका है तो आप लोगों को पूरा अश्पीडी का करेंट अफेर्स या इदूटेरिया का A to Z करेंट अफेर्स आप लोगों को याद करना पड़ेगा क्योंकि PT एकजाम का जो कटप है वो 70 से कम तो जाने बाला है नहीं तो आप लोगों को एक अच्छे धंग से प्रिपरेशन करना है और अच्छे धंग से प्रिपरेशन कब होगा जब आप लोगों को पता होगा कि आखिर अच्छे धंग की रिजल्ट लाने की आखिर क्या सही रनिती है उसे अगर आप लोग समझ पाईएगा तो बिलकूल आप सेलेक्शन बिहार SI में ले पाईएगा तो दोस्तों आईए है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि आखिर ये घटना चक्र का बुक कैसा होता है और करेंट अफेस स्पीडी का बुक क्या होता है उसे आप लोग देख लिजे और उसके बाद आप लोग बुक को पर्चेज कर लिजेगा और अपनी तैयारी शुरू कर देजे दोस्तों ये देखिए ये देखिए घटना चक्र का आप लोगों का ये बुक है इसका आप लोग प्रैक्टिस सेट लगाईए इसका प्रैक्टिस सेट अगर लगाते है इस घटना चकर का बुक का तो आपनोंका अनुभब मिलेगा वो मैं पहले ही बता चुका हूँ तो बार बार एक ही चीज़ को repeat करने से कोई फाइदा नहीं है अब मैं दूसरा बुक देखिए ये घटना चकर का बुक है और दूसरा देखिए ये लुशेंड का बुक है ये बुक का मैं चल्चा कर रहा था अगर आप लोग क्रॉण का बुक पढ़ना चाहे तो मैं बता दिया हूँ क्रॉण का बुक अपलाई कर सकते हैं उसमें कोई दिक्कत बाली बात नहीं है लेकिन एक बुक का चुनाव करना है मैं शिर्फ और शिर्फ यही बता रहा हूँ कि एक बुक का चुनाब करना है और उसी को एक अच्छे धंग से पढ़ लेना है ताकि उसमें से एक भी प्रस्न हमें मिश न हो पाए अब देखिए एक तीसरा नमबर में यह आप लोगों को नजर आ रहा होगा यह स्पीडी का बुक है यह है इसमें बार्शी कांक होता है पूरे एक बर्श का जितने भी करेंट अफेर्श होते हैं वो इसमें रहता है तो आप लोग इसका एक एक पेज को एक दम रट जाएगा क्योंकि उससे एक भी प्रस्ण मिश नहीं करना चाहिए एदम ऐसा तैयारी का लेबल आप लोगों को बना लेना है मैं बार बार बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि कमपर्टीशन का लेबल जो है काफी हाई हो चुका है तो आप लोगों को एक दम एक बेहतर ढंक से जब तक तयारी नहीं होगा तब तक आप लोगों को बिहार एशाई में सेलेक्शन मिलने वाली बात नहीं है तो जितना मेहनत कर सके इन तीनों चीजों पर उतना मेहनत किजिए अगर इसके बाद अगर समय बचता है तो कुछ अपना जो छमता है कुछ अपना जो अनुभब है उसको अपलाई कर सकते हैं दोस्तों आज के वीडियो वर्ष यहीं तक आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताईएगा और जो भी दोस्त इस चैनल पर नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर किजिएगा चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद